बहुत बहुत सौगत आप सभी का आप देख रहे हैं आवाज इंगिया टीवी ये है निती राजनिती इस वक्त हमारे साथ इंजिनियर राजकुमार बडुले साभ जो की महाराष्ट राज्य के फॉर्मर सामाजिक ने आए मंत्री थे बडल साभ बहुत बहुत स्वागत आपके शो में हम देख रहे हैं महाराष्ट विदान सभा का चुनाओ है लोग एभी फॉर्म का इंतजार कर रहे हैं ऐसे में आप से ये मैं पूछना चाहूंगा कि आपका जो कारेकाल रहा महाराष्ट में मंत्री के नाते सामाजिकनिया मंत्री के नाते ऐसे कौन से काम है जो आपको लगता है कि ये जो दबा कुछला समाज है जीने सामाजिकनिया की सही मायने में जरूरत है उनके लिए क्या काम हुआ सबसे पहले मैं आवाज इंडिया को बहुत धन्यवाद दिता हूं और वहाराष्ट का समाजिकनिया मंत्री करके पिछले साड़े चार साल मैं काम करने का मुझे मौका मिला और उस लक्ष में उस उपलक्ष में मैंने महाराष्ट में सामाजिकनिया की परिभाष्षा परम्पुजे डाक्टर बाबा सवामबिटकर ने जो हम सब को बताई उस परिभाष्षा के हमुसार चलने का मेरा हमेशा प्रयास रहा और उसी के उन्ही के विचारों पर चलते हुए मैंने महाराष्ट में शोशित वन्चित दबा कुछला जो गटक है जो उपेक्षित गटक है उस गटक के लिए काम करने का मैंने प्रयास किया और उसमें कही मायने तक सफलता मुझे मिली इसलिए मैं महाराष्ट के सभी जनता को बहुत बहुत धन्यवाद देटा हूँ जैसे कि आप सभी को पता है परमपुजे डाक्टर बावास अबंविटकर जो उन्यसों बीस और बाईस के दरमायन लंदन में रहके लंदन स्कूल आप एकोनोमिक्स में पढ़ते थे और वह जिस घर में रहते थे उस मकान को खरीदने का सभागी मुझे प्राप्त हुआ और वो हमने महाराष्ट सरकार ने खरीदा जो कि इस देश में सबसे पहले परदेश में खरीदने वाली सरकार के तरफ से खरीदी जान से इन्दू मिल जहां पे परंपुजे डाक्टर बाबा सवंबेटकर का समारक बनाना चाहिए करके समाज की जो भावना थी उसका आधर करते हुए माना निया देश के पंतव्रदान नरेंदर जी मूदी महाराष्ट के मुख्यमंत्री जी अड़वनिस सहाम इनके सहयोग से इन्दू मिल की जगा साड़े बारा एकर जगा रज्यसरकार को दी गई और वहां पे भुवेसमारक जिस वास्तू की कीमत 709 करूर रुपया है वो शुरू करने का वहां पे बनाने का एक सोभागी मुझे प्राप्त हुआ जिसके लिए पिछले कही सालों से 12-15 सालों से आं आनुसार और जहाजा परंपुजी डाक्ट्रबाबा साब अमःटकर महारास्थ में गए क्योंकि यह उनकी कारियो भूमी रही. जन्म भूमी भी महारास्था है और कारिय कर्टुत्व भी महारास्थ में बहुत बड़े पहमाने पर रहा है तो उन सभी स्थलों का जहाजा परमपुजे बाबाद साब गये, फिर वह दिक्षा भुमी हो, जै उनका जहां पर जंम हुआ, उनका जो जंम गाँ हो, उनका मूल गाँ हो है, वो अंबेडवे हो, या जहां पर उनका महा परी निर्मान हुआ, वो जै त्यट्यभुमी हो, इन सभी जगों का विकास करने का का काम हमने लिया और उसमें बड़े पैमाने में हमको सहकार्य भी मिला लोगों का और उस सभी के लिए हमने बड़े पैमाने पे निदी दिया तो मुझे लगता है ऐसे कही जगा है महारास में करीमन 25 जगाओ को हमने सरकार के माध्यम से निदी देखे उनका और डिवल्प्रेंट का काम हमने लिया उसी प्रकार कही ऐसी योधनाय थी फिर विदेश में जो बच्चे पड़ा करते थे वह पहले पचास बच्चों की क्षमता थी उसमें उत्पन्र की मर्यादा धायलाक रुपे तक ही थी सिमित थी उसको हमने बड़ा के छेलाक रुपे क किया और जो दुनिया के जो सव टॉप इनवर सिटीज है वहां पे जिनकों भी आडमिशन मिलता है उनके लिए हम उत्पन की मर्यादा निकालने के कारण बड़े मात्रा में वहां पे हमारे स्टूडेंट जाने लगे पच्चास की जगह हमने वह मर्यादा बढ़ाय और माधार योदना के माध्यम से जिनको होस्टल में अडमिशन नहीं मिलता उन बच्चों को उनको उनके लिए हमने रहने कि निवास की वेवस्ता और इसके लिए खाने के लिए हमने साट हजार लिए से लेके 45,000 रुपे तक निर्वाह भत्ता देने का एक योदना बने तो ऐ जैसे कहीं योदनाओं के माध्यम से शोशित वंचित गटक जिनको मकान नहीं है उनके लिए मकान देने के लिए पहले बीपेल के लोगों को मकान दियाजा करता जाया करते हैं अभी उसमें हम उत्पन की मरियादा निकाल ली और एक लाग रुपे तक सभी को घर देनी का र हमने वो योदनाओं शुरू करने की कारौन कहीं लोगों को भी मपान मिल रहे है और जैसे कि मालने मुख्या मंत्री जी कह रहे है कि 2020 तक हम रमाई आवाच योजना और शबरी आवाच योजना में महाराज के सभी लोगों को मकान देंगे और वो हमारा सपना यहां पर पुरा और ऐसी अनेक योजनाओं के माध्यन से इन दभी कुछले समाज के लिए हमने काम किया OBC की क्रिमी लेर की मरियादा बढ़ाने का काम उस मेरे समय में हुआ उसी प्रकार से ऐसे कही योजना है संजे गांदी स्रावन बार योजना होगी उच्छे हजार रुपे जिनको मिलता था उसके जगवी हजार रुपे सभी को मांधन करने का काम दिव्यांगों को मांधन सबसे महत्वपुर्ण जो होती है आजीवी का यहां जो दबा कुछला समाज है उनके आजीवा के लिए जो भूमी लगती है आपने दादा साहब गायकवार इनके नाम पर एक योजना क्या थी योजना किसलें कितने लोगों को उसका लाव मिला कर्मवीर दादा साहब गाय इक वाड इस सब्लीकरन योजना यह भूमियनों के लिए महारास्ट में एक योजना है जिसमें 50 पचास पिष्दी रखम यह जो लाभर्तिय उसने भरना चाहिए और 50 सरकार ने देना चाहिए इस तरीके की योजना थी जिसमें एक एकर के पीछे उसमें जो मरियादा थी व कि और भूएट के तीन लाग करने की मॉड़ने की मुंदार को फॉर यूजना क से जवा कünkü म्युता है। तो यूजना रंद कुछसों जमना के अक्राथ सब्सक्राश्क कमा उगात है। उसमें फिर हम लोगों ने जो मरियादों जो थी, क्योंकि आज भूमी के जो रेट है, वो बड़ी मात्रा में बढ़ने के कारण उतने कम पैसे में आज जमी नहीं है, उस कारण हमने उसमें जो अच्छी खेती है, जहां पर उपजाओ जमीन है, उसके लिए हमने 8 लाक रुप सबली करण के योजना के माध्यम से, जो भूमी हैं, उनको उपजाओ जमीन देने का काम सरकार के माध्यम से हो रहा है. सर, हम लोग अगर विद्यारतियों के समस्या उपर जाए, तो सबसे बड़ी समस्या है, जो स्कॉलर्शिच की समस्या उत्पन हुई थी, आज भी हम देखते हैं, बहुत सारे विद्यारतियों के अकाउंट्स में स्कॉलर्शिप नहीं पहुचिये, क्या कारण है और उसके क निधी जो होता था वो कॉलेज को मिलता था, और कॉलेज फिर वो विद्यारतियों जो पढ़ते हैं, उनको विद्यारशिप गया करते थे, तो हम देखा कि इस योजना में बड़े पैमाने में कॉलेज वालों बोगस विद्यारति निखा के भी परक्कम का प्रस्ठाचार क तो इसमें हमें पता चला कि यह सायटी लगने के बाद में उसमें प्रस्टाचार हुआ ऐसा कुछिद्ध हुआ और जिसके कारण सरकार ने फिर बाद में किया कि यह online system से direct विद्यार्थियों कि खाते में पैसे जाना चाहिए इस तरह की और बाद में तो पूरे देश में ऐस पैसे वह कॉलेज को मिले और विद्यार्थियों के जो पैसे तो direct विद्यार्थियों के खाते में जाए जिसके कारण यह ब्रस्टाचार है यह ब्रस्टाचार इसमें बंद होने किया जाए ऐसी योजना बनी और उसके कारण फिर हमने वह जो पूर्टल बनाए जिसमें वि विद्यारतियों को पैसे मिलते ने ऐसी कोई बात है नहीं जो कॉलेज वाले लोग है जिनको डायरेक्ट डायरेक्ट बहुत ज्यादा पैसे मिला करते थे वो उनकी चिल्ला ज्यादा तरहे मुझे लगता है इसमें अभी इतनी अच्छी योधनाये बनी हुई है कि इसमें मलता लंदन के मकान का जो विषय है मुलता हो जब मकान खरेद आगय जि तो वह we degrees abcray को वह देज सबने बूला कि वह महां पे रहा करतेज जी कि महोणा थी लंडन में भी जो हमारे जो लोग हुते वो सबके सब आये कहते थे इसमा करिदangan सकते एतने पैसे हमारे पास नहींगा सरकार ने सरकार को निखिया राजिय सरकार कोind Denis दिया हमारी सरकार आने के पहले वह तीन सालों से वह चलते रहा आखिर अज सवा कि लंदन का घर पर वेतफिना की ने काुबद आय! उसका निलाव के किma दे मढद कप 사़ में लुम टिदर उसके बाद भाओना का आधर करते हुए हम ने वह मकान सर्कार्ट शर्कार कर लिधी ऐसे लंडन 공개 को में इसके बाद में महारास्त शरकार ने मैंनों मंखरीदा जब वो मकान खरीद लग अगे तब वह मकान था वो पर यह उम्टा नहीं था नहीं वह बाबा साब रहते थे लोर्फो ऐने हमने घर ठोल सें ख्रक लूप लेक लिए रॉप सब्सक्रां आज का भावता् लेक्षी अब system बड़े पैमाने में लोग महां पे रहा करते थे उसकी जो दुरुस्ति हमने किये क्योंकि वो 200 साल पुराना मकान था वहां पे लोग आया करते थे तो उसकी दुरुस्ति हमने जब करते समय में हमने बार-बार वहां की लोकल कॉंसिल से परवांगी लेखे महां पे काम किये थ उसका रुपांतर करने के लिए फिर बाकी बाते हुई और पहले इसमें वहां के लोकल काउंसिल ने ये कहा कि भी इसमें समारग बनाते समय उन्होंने सुरुवात में कुछ अब्जेक्शन्स वहां पे किये जिसकी तुरूटिया जो थी तो पूरी करने की सरकार के माध्यम से प्रैतन हो रहा है हमने भी वहां पे एक स्पेशल काउंसिलर लगाया हुआ है जो वह सब प्रकरन दीखता है और बाद में इंडियन हाई कमिशन और अभी वहां की गवर्मेंटी वहां पे ध्यान दे रिये और इसलिए मुझे लगता है वह जो बाबा साब का जो मकांग था जो घर है वह वास्तू का समारक में रुपांतर होने में कोई अर्चने तो पहले थोड़ी पार जो आये थी वह अर्चने दूर हो जाएगी वहां पे लोकल बॉड़ी हमने वहां पे बना है वह भी धान दे रिये महारस्त्य सरकार मानने मुख्यमंतरी जी खूद वहां पे जान दे रे और सरकार ध्यान देने के कारण वह निश्चीति उसका समारक में रुपां करूंगा इसमें कोई डाउत नहीं है हाजारों सालों से जिनको न्याय नहीं मिला उन सभी समाज के गटक को न्याय मिलना चाहिए ऐसी फिर वो शिक्षा उनके वारे में हो एजुकेशन के संबंद हो रूजगाड का प्रश्ण हो उनका हम तो आपका अभिनन्दन करते हैं आपको मंगल कामना देते हैं क्योंकि बाबा साब की जो कर्म भूमी है वो नाकपूर भी थी जहादम्मा दिक्षा एक तरफ आपने दिक्षा भूमी को 100 करोट का अनुदान दिलाया दूसरी तरफ 40 करोट का चीचोली में और कम से कम देर सो करोट की लागत से डॉक्टर अमबिटकर कन्वेंशन क्या प्रेदना रही क्योंकि इसके पहले बहुत सरकारे आई इसके पहले भी लेकिन उनकी कर्म भूमी सही मायने में दिक्षा जहां उन्होंने दिक्षा ली तो दिक्षा भूमी एनाकपुरा और उसका अनन्य साधारन महत्वफ पुरे दुनिया में हैं और इसलिए हमको यह लगता है कि वहां पे जो बाबा साहब को मानने वाले बगवान बुद्र को बाले जो लोग हैं बड़े पैमाने में वहाँ पे आते हैं इसलिए दिक्षा भूमी का जिस तरीके से उसका डिवल्पमेंट होना चाहिए वहां के समीती की वारम वारम वार यह मागनी रहे और इसलिए माननीय हम उख्यमंतरी जी माननीय अगटकरी साब इन्होंने वहां पे अग्रह उनका भी आग्रह था और इन सब के आग्रह के कानन वहां पे सव करोड रुपे दिया गया समाजिक नहीं व्युभक की माद्दम से और निश्चित उसका काम भी शुरू हो रहा है चिछोली जहां पे परम्पुजे बाबा साहब हमेट कर जीखे सारे के उनके जो उनकी बाखी के बस्तुय है वहां पे रखी गी है और वहां पे भी बड़े स्रद्धापुर्वक बावा साब कुमाने वाले हमारे भाई जाते है तो उसका भी डेउलप्मेंट होना चाहिए ऐसा हमें लगा और इसलिए वहां पे भी चिछोली में 40 क्रोड रुपे दिये ग बावा सब अमबिटकर के विचारों से वहां पे भागवान गुत के विचारों को और जीवीत करने के लिए विपश्चना केंद्र से लेके वहां पे बड़े वाच्वनालाई से लेके हर चीजे वहां पे बनाई जा रही है बैसे कन्वेंशन सेंटर इसकी कलपना पहले किया और एडिशनल निदी भी वहां पे देखे को कन्वेंशन सिंटर का काम क्यूंकि यह सभी दो जगह है यह परमकुझे डाक्टर बावा से ममबिटकर के विचारों को विचारों से हम सब को प्रेरीट करते हैं और यह सभी प्रेरणा स्थल है और इसलिए हमें लगता है क कि इनका विकास होना बहुत ज़रूरी है इसलिए हमने वहां पे दिदी दिया है बड़न साब एक बात जो है भीमा कोरेगाव जो के शोरिय का प्रतिक माना जाता है महारास्टर में पूना के पास जो भीमा कोरेगाव है उसे शोरिय का प्रतिक माना जाता है दो साल पहले व आपसे दिमा कुरे गाओ जैसे कि हम सब को पताई हुआ इस शारी भूमी है जी डाक्टर बावल साब अमिटकर वहां पे जाया करके थी और सभी लोगों की वहां पे ये थी कि वहां जो जो नड़ाई महां पे हुई थी वहां पे जो वीरस थंब विजैस थंब जो जो सर्कां ओकि अएन गया था तो आपर जो दस से करड़ाजिता इसके ऊपर अतिक्रम्न किया गया था तो अतिक्रमन वहांसे अताना चाहिए और वहां पे एक मिलिटरी स्कूल बना चाहिए ऎसे लोगों की दिमांड थी इसलिए कही सालों से वह कम से कम 30-40 सालों से वहां पर अतिक्रमन किया गया था लेकिन कोई द्यान नहीं दे पा रहा था तो हम मंत्री बनने के बाद में पही लोगों के डिलिकेशन आते थे और पही लोग उसके लिए जो लड़ते थे तो उनकी भाव द्यानक्स देती थी और इसलिए हमने वहां पर बैठे के लिए बार बार और और वहां पर उसको जगह का वो जो अतिक्रमन था वो अतिक्रमन निकालने के लिए दिलादी कारी से लेगे सभी अतिक्रमन से बैठे के लिए और उसके बाद में वो अतिक्रमन हटाया गया में हाय कुट में वो प्रकरण आज के गड़ी में है लेकिन निश्ची ती जो नीचे के इससे उसको हमने क्लियर किया और निश्ची सरकार हमने स्पेशल बारटी के माध्यम से वहां कॉंसिलर लगाने के कारण वह जगा के ऊपर जहां जहां लोगूं की दिमांड है कि वहां अपेक मिलिटरी स्कूल कि महार बट्रालियन जिसके माधने कारेक्रम भी मुंबे में लिया था तो हमारे शौरे के जो प्रतिक है वो सभी शौरे के प्रतिक वहां रखे जाए ऐसी दो बाहना है थी वो भी पहिश्य में करने का हमारा समय कर मिश्यती है हम अब चर्चा करते है कि इलेक्शन हमारे दर्वाजे पर है ए भी फॉर्म दिये जा रहे है नामांकन भरे जा रहे है कॉंग्रेस ने कुछ उमेदवार अपने ताई किये है बीजेपी भी हो सकता है आज अपने उमेदवार क्या लगता है कि जो जवाबदारी पार्टी ने आपके उपर दी थ कि महारास कि समजी क नयाए विभाग की जो संकल्पना लग्र बाबासव अंभिटकर की जो थी उन्होंने जो फोड और उन्होंने यहां पर वनिसो बद्थीस में उसंकल्पना रखी ती कि समाजी के नयाए यह जो दबा कुछला जो समाजे जो अनिश्टपरताव के कारें पानिश्टर रूठीयों के कारण हजारों सालों से जिनको न्याय नहीं मिला उन सभी समाज के गटक को न्याय मिलना चाहिए ऐसी फिर वो सिक्षा उनके बारे में हो एजूकेशन के संबंद हो रूजगार का प्रश्ण हो उनका उनका रहने का प्रश्ण हो उनके सभी काम करने के दुरूर्ट तै सरकार कोई भी लेकिन उनके विचारों में जो काम अधुरा जो काम है वह पूरा होना चाहिए ऐसा हमें लगता है और निश्चिति आज अभी एलेक्शन का दौर है जिए हम भी यहां पर एलेक्शन के लिए त्यार है पार्टी निश्चिति मु च्बूरा करने के लिए इस चुनाव में उतर रहे है और निष्टिती। जो समाज। एक जिन कagain significant निर्मान हूं चाहे समथा मूलक समाज। जिसमें जाती को कोई बढ़ावा नहीं देते हुई है। अभी हमारे उबी सी हम्यारे अनुसुचित जाती के लोग इन सब को न्याय मिलना चाहिए ऐसी जो भूमी का है तो उस भूमी का असको लेकर हम काम करने के करेंगे और निश्चित मुझे लगता है कि निश्चित हम यहां पर बड़ी मात्रा में निश्चित ही जीते गे ऐसा म बड़ी अदब के साथ हमारे साथ पेश आए और सब को पता है कि आज आज आप घर में हैं लगबग सभी को पता है सब ने कहा कि हाँ सर आज घर में आप जाके मिलिए क्या संदेश देना चाहेंगे आप अपने मद्दाताओं को इस दोर में जबके आगे इलेक्शन है मत्दाताओं को मैं यही कहूँगा कि निश्चिति ऐसे लोगों को चुनके दीजिए जिनेवने इस देश की बुनियाद समता मुलक समाज निर्मान करने के दुरुष्टी से और जिन-जिन महापुरुषों ने यहां पर ऐसा समाज जिसमें जाद धर्मपंथ इससे ज्यादा बेहतर इंसान निर्मान हो उसके लिए जो काम करने वाली लोग उनी लोगों को चूनके देखे जाद बड़ी मात्रा में चूनके देवे और एक भारतिया सम्विधान परम में विश्वास रखने वाले हमारे सभी भाहियों को चूनके देने की अपिक्षा है मैं यहां पर करता हूँ और जितने भी लोग है निश्चिती हम सब को जादा से जादा मतदान देखे इन महापुरुषों की विचारों को जीवनत रखेंगे ऐसे अपिक्षा करता हूँ तो समता मुलक समाज से स्ताफन करना है लोकतां तरीक जो मुल्य है जो परंपुज डॉक्टर बाबा साथ अंविट करी इनोंने समीधान में रखे उन मुल्यों को भी हमें जिन्दा रखना है यह थे इंजिनियर राजकुमार बडोले साहब जिन से हम बाच्चित कर रहे थ निति राजनिति बडोले साहब आपने अपना बड़ा कीमती समय हमें दिया इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवार जय भी अब कर दो कर दो कर दो कर दो